मिस्सिंग नंबर्स तो जो मिस्सिंग नंबर्स मैम आज आपको करवा रहे हैं वो भी वैसे ही होते हैं इसमें क्यों होते हैं कि थोड़ी सी जो काउंटिंग होती है वो मैम आपको लिख देते हैं और जो मैम ने मिस्स कर दी है वो आपने लिखनी है देखो मैम ने क्या कि कौन कौन से नंबर मैम ने miss कर दिये, जो मैम ने नहीं लिखे, वो आप लिखोगे, okay, so this is number zero, ये मैम ने लिखा हुआ है ना, हम zero से counting start करते हैं, zero, one, ओ, ये क्या, मैम नहीं लिखा, तो one के बाद क्या आता है, what comes after number one, आता है, सबको आता है ना, one के बाद क्या आता है, number two, तो हम यहाँ पर क्या लिख देंगे, number two, okay, oh, मैम ने two के बाद भी नहीं लिखा है, यहाँ पर miss कर दिया है, तो आप क्या लिखोगे यहाँ पर, what comes after number two, number three, क्या लिखेंगे हैं यहाँ अपर, number three, अप देखो यहाँ पर 3 के बाद क्या आता है 4 वो तो मैंने लिखा हुआ है 4 के बाद क्या आता है मैंने मिस्स कर दिया है What comes after number 4 अगर आपको नहीं आ रहा है तो आप उपर से counting कर सकते हो Like this 0 1 2 3 4 क्या आया 5 yes 5 हम सुन्दर से यहां पर 5 बना देंगे 5 के बाद फिर मैंने मिस्स कर दिया है क्या आएगा number 6 7 मैंने लिखा हुआ है 8 भी मैंने लिखा हुआ है 9 भी मैंने लिखा हुआ है तो आप इहां पर क्या लिखोगे number 10 क्या लिखोगे 9 के बाद क्या आता है number 10 1, 0 1, 0, 10 1, 0, 10 ओके, इसको क्या बोलते हैं? Missing numbers बोलते हैं क्या बोलते हैं इसको? Missing numbers जो मैं miss कर देते हैं वो आपको लिखना होता है ओके, तो आपने 0 to 10 की practice करनी है single dot पे याद है न आपको? और बहुत अच्छा बच्चे लिखके भी भेज लें मुझे single dot पे, I am very happy चीक है? तो अब आपने ये जो missing numbers है ये भी single dot पे करने हैं, ओके ममा आपको single dot डाल कर देंगे और आपने इसके उपर अच्छे से लिखके मैं आपको fix and करनी है ओके, बाई